हर दोई में रिष्टों को शरम सार करने वाली घटना सामने आई है जहां एक बेटे ने अपने वृद्ध पिता को छट से नीचे फेंग दिया मामला देहात कोतुवाली इलाके के प्रगती नगर मोहलेका है जहां बेटे बहु के बीच हो रही काहसुनी को रोकने गए वृद्ध पिता को गोसाए बेटे ने चट से नीचे फेंग दिया जिस वजह से पिता के सर में गंभीर चोट लगने से उनकी मौके पर ही मौत हो गई वही मृतकी बहु ने अपने पती के खिलाफ ससुर की हत्या का मुकद्मा दर्ज कराया है जिसके बाद पुलिस ने आरोपी पती को ग्रफतार कर लिया है वही पुलिस हेरासत में खड़े बेटे को पता की हत्या का कोई अफसोस नहीं है पंजाब केसरी टीवी के लिए हरदोई से आशीश दुवेधी की रिपोर्ट कर दो